देखिए, आप लोग को जो सरकार की तरफ से जो टेस्ट पेपर 2023-2024 का दिया गया है, उसमें सभी सब्जेक्ट का अधिकतर प्रश्न पत्र बांग्ला में है और हमारे हिंदी मीडियम के लिए ये थोड़ा असुविधा हो जाती है बांग्ला पढ़ने में। हो सके तो बहुत ही स्टूडेंट ऐसे जो बांग्ला को बहुत अच्छी तरह से पढ़ भी लेते होंगे, लेकिन अधिकांश तो पढ़ने में थोड़ा असुविधा होता है। और सबसे बड़ी बात है जो उसको जो शब्द के जो टर्म्स जो है वो असुविधा होती है, इसलिए वो लोग टेस्ट पेपर को नहीं कर पाते हैं सही से। तो मैं आप लोगों को ये जो Physical Science जो है, Physical Science का यहाँ पे जितना भी क्वेश्चन है सभी क्वेश्चन को माध्यमिक के पहले सॉल्व कराने का कोशिश करूँगा, ठीक है। लेकिन एक बात याद रखिएगा, जे एक पढ़ाई का सिस्टमेटिक होना चाहिए। अगर आप पढ़ाई का सिस्टमेटिक अगर आप नहीं करेंगे ना तो आप क्या होगा, पजल हो जाएंगे। जैसे देखिए, अब हम आपको जो करवा रहे हैं, हम लोग का Physical Science का जो प्रथम जो अध्याय है, देखिए अपने पर्यावरण के प्रति अभिरुचि जो है, इससे इस टेस्ट पेपर में जितना भी MCQ क्वेश्चन है उस MCQ क्वेश्चन को हम लोग सबसे पहले कर लेंगे। तो इतना तो हम विश्वास आ जाएगा, जो पहला चैप्टर का कोई भी MCQ अगर आएगा तो मैं कर लूँगा। तो ये जो है इस तरह से हम लोग सिस्टमेटिक हम लोग पढ़ेंगे। उसी तरह से दूसरा, तीसरा, चौथा सभी चैप्टर का MCQ को हम लोग करेंगे। ऐसा नहीं कि किसी भी किसी भी प्रश्न पत्र के सभी चैप्टर का MCQ करने लगेंगे तो इससे आपको टाइम भी ज़्यादा लगेगा और आपकी अभिरुचि खत्म हो जाएगी। तो चलिए हम लोग Physical Science जो है, जो प्रथम अध्याय जो है, इस टेस्ट पेपर का जितना भी जितना भी MCQ उस सभी को हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। और एक बात याद रखिएगा, किसी भी संख्या में अगर देखिएगा, जैसे यहाँ पाँच जो है प्रश्न पत्र देखिए, ये वन प्लस वन लिखे है, इसका मतलब क्या ये दो बार आ चुका है। छः में भी देखिए वन प्लस वन है, सात में भी देखिए वन प्लस वन है, मतलब ये दो बार आ चुका है। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। चलिए हम लोग प्रथम अध्याय जो अपने पर्यावरण के प्रति अभिरुचि है, आ, उसका सभी MCQ को इस टेस्ट पेपर द्वारा हल कर लेते हैं। और ये जो होता है एक मार्क्स का होता है। तो चलिए पहला जो सवाल है, सौर सेल में व्यवहृत अर्धचालक का नाम जर्मेनियम, सिलिकॉन, अल्युमिनियम, ग्रेफाइट। सौर सेल मतलब सोलर जो सेल जो होता है उसमें जो अर्धचालक जो व्यवहार किया जाता है वो इसमें से कौन सा होगा। इसमें इसका आंसर देखिए, यहाँ देखिए सौर कोश अर्धचालक सिलिकॉन का बना होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सिलिकॉन हो जाएगा। इसका ट्रिक याद रखिएगा, देखिए ये दंतस्व है और इस ये भी दंतस्व है, तो इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं। चलिए दूसरा क्वेश्चन, स्वाभाविक रूप से ओजोन स्तर का निर्माण होता है, ए नंबर ऑक्सीजन तथा जलीय वाष्प के प्रतिक्रिया से, दूसरा है अल्ट्रावायलेट किरणें के साथ ऑक्सीजन का प्रतिक्रिया, तीसरा है सीएफसी के साथ ऑक्सीजन का प्रतिक्रिया, चौथा है अवलोहित किरण के साथ ऑक्सीजन का प्रतिक्रिया से। यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन का एक अणु पैराबैंगनी किरण मतलब यूवी के कारण दो अणु परमाणु में टूट जाते हैं। तो यहाँ ऑक्सीजन और क्या है पैराबैंगनी, मतलब इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर, अल्ट्रावायलेट किरण के साथ ऑक्सीजन का प्रतिक्रिया। इस चैप्टर का सबसे महत्वपूर्ण जो सवाल हो, है वो ये तीन नंबर सवाल है और इसी सवाल को घुमा के भी दिया जाता है, हम आपको बाद में बता रहे हैं। देखिए ये सबसे पहले देखिए ये दो बार आ चुका है इस टेस्ट पेपर में। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन, और ऑक्सीजन अगर ऑप्शन में रहेगा तो ऑक्सीजन। आप सीधे याद रखिएगा हमारा दो अल्फ़ाबेट जो होंगे वही हमारे ग्रीन हाउस गैस है, जो सिंगल अल्फ़ाबेट होंगे वो हमारे ग्रीन हाउस गैस नहीं है। तो यहाँ एन टू है और ऑक्सीजन में भी देखिए ओ टू, तो एक ही आपका अल्फ़ाबेट है, तो इससे भी आप समझ सकते हैं। यहाँ पे देखिए चार नंबर, ओजोन स्तर का ध्वंस में उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है। तो इसको आप इस तरह से समझिए, जो ओजोन स्तर का ध्वंस के कारण कौन सा गैस है, तो इसका आंसर हम लोग जानते हैं जो सी एफ सी होता है। ये पाँच नंबर सवाल देखिए, वायुमंडल का शीतलतम स्तर कौन सा है? ये दो बार आ चुका है ये, तो इसका आंसर होगा मेसोस्फीयर होगा। कौन सा गैस अवलोहित किरण को शोषण नहीं करता है? इसी सवाल को देखिए, ये जो तीन नंबर सवाल था जो इसमें से कौन सा ग्रीन हाउस गैस नहीं है, ये दोनों सवाल एक ही है। तो यहाँ कहा है जो कौन सा गैस अवलोहित किरण को शोषण नहीं करता, तो सीधे आप याद रखिए इसमें से कौन सा गैस है जो ग्रीन हाउस गैस नहीं है। तो सिंगल अल्फ़ाबेट वाला जो होगा वो ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तो आंसर ये हो जाएगा। इसमें देखिए सिंगल ऑक्सीजन ही है, ओ है, इसमें दो अल्फ़ाबेट है, इसमें भी देखिए नाइट्रोजन ऑक्सीजन दो अल्फ़ाबेट, ये कार्बन हाइड्रोजन दो अल्फ़ाबेट है, तो जो सिंगल अल्फ़ाबेट का होगा वो ग्रीन हाउस गैस नहीं है। तो इसी क्वेश्चन को देखिए ये घुमा के दिया, कौन सा गैस अवलोहित किरण को शोषण नहीं करता है, मतलब ग्रीन हाउस गैस नहीं है। सात नंबर, निम्नलिखित कौन सा गैस ओजोन स्तर को क्षय नहीं करता? देखिए वन प्लस वन मतलब ये दो बार आ चुका है, तो यहाँ सीधे याद रखिएगा। तो इसमें से देखिएगा जो ग्रीन हाउस गैस होगा ना वो ओजोन स्तर को क्षय नहीं करेगा। तो ग्रीन हाउस गैस कौन सा है? Carbon dioxide. देखिए आठ नंबर, वायुमंडल के किस स्तर में महाकाश स्टेशन है? ये तो आप लोग भूगोल में भी पढ़ चुके हैं, Physical Science में भी पढ़ा होगा। ये जो बहिर्मंडल है जिसे स्टेशन स्थापित किया जाता है।
अब देखिए यहाँ एलपीजी का प्रधान उपादान कौन सा है? तो यहाँ एलपीजी का जो प्रधान उपादान है वह है ब्यूटेन। और उसी तरह से सीएनजी का अगर प्रधान उपादान अगर पूछा जाएगा तो हमेशा याद रखिएगा उसका होगा मीथेन होगा, याद रखिएगा। अब दस नंबर देखिए, वायुमंडल के इस स्तर का घनत्व तो सबसे अधिक होता है। ये अधोमंडल, समताप मंडल, मध्यमंडल, तापमंडल। तो ये अधोमंडल होगा, इसको क्षोभमंडल भी किस कहते हैं, इसको ट्रोपोस्फेयर भी कहते हैं, क्योंकि इसमें वायुमंडल धूलकण और जलीय वाष्प होने के कारण इस स्तर का घनत्व अधिक होता है, इसलिए आपका जो सबसे ज़्यादा घनत्व जो होगा कौन सा स्तर होगा, तो ये अधोमंडल होगा। अब देखिए इसमें से कौन सा जीवाश्म ईंधन नहीं है, तो यहाँ जो है देखिए यहाँ पे जो नवीकरण ऊर्जा जो है और अनवीकरण ऊर्जा देखिएगा तो यहाँ नवीकरण ऊर्जा सौर ऊर्जा है और अनवीकरण ऊर्जा तो पेट्रोल, डीजल, कोयला है जो एक न एक समय में ख़त्म हो सकती है। तो यहाँ पे जीवाश्म ईंधन जो होते हैं जो एक समय ख़त्म हो सकती है वही साधारणतः होते हैं। तो पेट्रोल, डीजल, कोयला आज न कल कभी ख़त्म हो जाएगा, लेकिन सौर ऊर्जा कभी ख़त्म न होने वाली ऊर्जा है, तो ये नवीकरण ऊर्जा है। तो इसका आंसर जो होगा देखिए जीवाश्म ईंधन नहीं है तो मतलब ये सौर ऊर्जा होगा और ये सभी पेट्रोल, डीजल, कोयला जो है ये जीवाश्म ईंधन है। बारह नंबर सवाल देखिए, ग्रीन हाउस गैस के रूप में पृथ्वी के तापक्रम वृद्धि में किस गैस का अवदान सबसे अधिक है? इस क्वेश्चन को आपको घुमा के इस तरह से भी पूछा जा सकता है, जो ग्रीन हाउस गैस के लिए सबसे ज़्यादा कौन सा गैस का अवदान सबसे अधिक है, तो उसका आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। तेरह नंबर सवाल देखिए, ओजोन स्तर के घनत्व को जिस इकाई से प्रकाश किया जाता है वो होगा डबसन यूनिट। ये जो है इसको डबसन, डबसन यूनिट कहा जाता है, इसका आंसर हो जाएगा डी। चौदह नंबर देखिए, मेरु ज्योति या ध्रुवीय ज्योति किस स्तर में उत्पन्न होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आयन स्तर, आयनोस्फीयर। ठीक है, अब देखिए रेडियो तरंग का प्रसारण होता है, ये इसका आंसर आप लोग भली भांति जानते हैं, आयन मंडल। तो ये देखिए, आप देखिए इस तरह से आप अगर पढ़ेंगे तो आप देखिए इतना तो है कि चलो हम लोग का अगर प्रथम जो चैप्टर है उसमें से कोई भी अगर MCQ आ रहा है तो मैं सॉल्व कर लूँगा, तो मुझे एक नंबर तो मुझे मिल गया। तो इस तरह से आप अगर कोई भी सब्जेक्ट का आप किसी भी चैप्टर का पहला MCQ पहले कंप्लीट कीजिए, उसी चैप्टर का फिर रिक्त स्थान जो भी है उसको कंप्लीट कीजिए, तो आपको में एक विश्वास आ जाएगी जहाँ हमको इस चैप्टर से कोई भी अब सवाल आएगा तो हम कर पाएंगे। तो ये जो विश्वास जो है ना, तो वो आपको आगे बढ़ने में मदद करती है।